हेलो डियर, जितने भी फर्स्ट ईयर के डियर स्टूडेंट हो आप लोग, welcome करता हूं। और मैंने आपको पहले ही बताया कि अप्रैल भर जो भी क्वेश्चन मुझे लगता है जिस भी सब्जेक्ट में कि अच्छा क्वेश्चन है और हार्ड क्वेश्चन है जो आपसे इतना जल्दी याद नहीं हो सकता है, तो उसके लिए मैं आपको करा दे रहा हूँ। अभी बिहार में एग्जाम होने वाले हैं, दो तीन महीना के बाद यूपी में होने वाले हैं जून में, ठीक है। उसके बाद झारख राजस्थान में होने वाले हैं। अलग अलग स्टेट में बाईस से तेईस के लिए एग्ज़ाम अभी होने वाले हैं। और एमपी में पता नहीं कब होगा, ठीक है। एमपी का भी कुछ ठीक नहीं है क्योंकि इनरोलमेंट भी नहीं हुआ है वहाँ पे, तो अभी वहाँ के लिए नहीं बता सकते हैं। बाकी राजस्थान में और बिहार में तो एक महीना के अंदर में एग्ज़ाम शुरू हो जाएगा। तो चलिए आप लोग देखिए, और मई से हम लोग तेईस से चौबीस के लिए बैच शुरू कर रहे हैं। जो भी तेईस से चौबीस में किसी भी स्टेट से आप एग्ज़ाम लिए हैं, सॉरी एडमिशन लिए हैं, चाहे आप फर्स्ट ईयर में हैं, सेकेंड ईयर में हैं, थर्ड ईयर में हैं, सबके लिए शुरू होगा बैच। तो आप लोग आकर डेली बाय डेली पढ़िएगा, फ्री ऑफ कॉस्ट में सब चीज़ मिलेगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं, क्वेश्चन को शुरू करते हैं। आज जो हम टॉपिक लेकर आए हैं यह आपका एफ ओ एन से है, मीन्स Fundamental Of Nursing से है। फर्स्ट ईयर का तीसरा सब्जेक्ट होता है, तीसरा पेपर होता है Fundamental Of Nursing, ठीक है, जिसे फाउंडेशन ऑफ नर्सिंग भी कहा जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग एनिमा के ऊपर चर्चा करने वाले हैं। एनिमा क्या होता है, एनिमा का प्रकार क्या है और एनिमा क्यों हम लोग देते हैं, ठीक है। तो एनिमा को अच्छे से डिस्क्राइब करेंगे। चलिए हम लोग जो है एनिमा के ऊपर देखते हैं। एनिमा होता क्या है। देखिए, एनिमा एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है मेडिकल क्षेत्र में, नर्सिंग क्षेत्र में। एनिमा बड़ी आंत के रेक्टम मतलब मलाशय भाग में किसी विशेष उद्देश्य यानी क्लीनिंग के उद्देश्य से या फिर मेडिकेशन के उद्देश्य से फ्लूइड को इंजेक्ट करना एनिमा कहलाता है। देखिए, एनिमा जो होता है, जिस प्रकार से हम लोग दर्द होने पर टैबलेट देते हैं, इंजेक्शन देते हैं, बुखार होने पर देते हैं, उसी प्रकार से अगर कोई व्यक्ति को आंत के सफाई करना हो, आंत में बहुत ज़्यादा मल फंस गया हो, मल जमा हो गया हो, मल बाहर ना निकल रहा हो, ठीक है, या फिर कोई व्यक्ति मुंह से कोई भोजन नहीं ले रहा हो, ठीक है, उसको दवाई मुंह से नहीं ले रहा हो, उसको दवाई बड़ी आंत तक नहीं जा रहा हो, तो उस कंडीशन में हम लोग दवाई भी दे सकते हैं एनिमा के द्वारा, ठीक है, मलाशय के थ्रू, ठीक है, एनिमा भी दे सकते हैं। उसके बाद दवाई भी दे सकते हैं और यहाँ तक कुछ फ्लूइड भी दे सकते हैं, तरल भी दे सकते हैं पोषण के रूप में। तो इन सब चीज़ों के लिए एनीमा जो है मल के रास्ते, मलाशय के रास्ते से बड़ी आंत में, ठीक है, पहुंचाया जाता है तरल को, यही जो है एनीमा कहा जाता है, ठीक है। चलिए, एनीमा का उद्देश्य यही होता है कि भाई साफ करने के लिए या मेडिकेशन के लिए इसका उपयोग किया जाता है, यही इसका उद्देश्य है। मेडिकेशन में आ जाएगा दवाई वगैरह, तरल वगैरह, पोषण वगैरह, और क्लीनिंग में आ जाएगा मलाशय को धोने के लिए या फिर बड़ी आंत को धोने के लिए, इन सब के लिए जो है क्लीनिंग का उपयोग हो जाएगा। तो चूँकि एनीमा यही होता है, ठीक है। चलिए एनीमा का वर्ग आप लोग देखते होइएगा, जब कोई व्यक्ति का मल बहुत ज़्यादा सख्त हो जाए, हार्ड हो जाए, मल बाहर न निकले, वह मल कई दिनों से फंसा हो आंत में, तो फिर जो है उसे एनीमा दिया जाता है। बूढ़े लोग में खासकर बहुत ज़्यादा कब्ज के परेशानियाँ होता है, तो अक्सर जो है बूढ़े लोगों को एनीमा दिया जाता है, ठीक है। अनकॉन्शियस पेशेंट को भी जो है दिया जाता है। तो ये सारी चीज़ें होता है, पढ़िएगा समझ में आएगा। एनीमा का वर्गीकरण, ठीक है। अब एनीमा लॉन्ग क्वेश्चन में भी पूछा जा सकता है, शॉर्ट में भी पूछा जा सकता है। एनीमा का वर्गीकरण, एनीमा का वर्गीकरण इसके उद्देश्य के आधार पर, मतलब इसके उपयोग करने के आधार पर दो भागों में बांटा जाता है, ठीक है। दो भागों में, दो भाग कौन कौन सा है? एक है इवैक्यूएंट एनीमा, एक क्या है इवैक्यूएंट एनीमा, और एक है रिटेंशन एनीमा। अब आप लोग देख लीजिए, इवैक्यूएंट एनीमा जो होता है यह आंत को खाली करने में या आंत को साफ करने में उपयोग किया जाता है, ठीक है। इवैक्यूएंट एनीमा साफ सफाई के लिए उपयोग किया जाता है। रिटेंशन एनीमा होता है जो अंदर में कुछ प्रवेश कराना हो, जैसे कोई तरल हो गया, कोई पोषण हो गया, कोई दवाई हो गया, इन सब चीज़ों को अगर अंदर प्रवेश कराना है तो उसके लिए रिटेंशन एनीमा का उपयोग करते हैं। समझ गए बातें को। इवैक्यूएंट एनीमा होता है आंत को, मलाशय को खाली करने के लिए, समझ गए। रिटेंशन एनीमा होता है अंदर कोई चीज़ को पहुंचाने के लिए, कोई चीज़ क्या तरल के रूप में, पोषण हो सकता है, दवाई हो सकता है, यही हो सकता है। बातें को समझ गए। तो evacuant enema, retention enema, interview में ये सब खासकर एनीमा से पूछा जाता है, तो ध्यान में रखिएगा, ओके। अब टाइप ऑफ एनीमा, मैंने पहले ही आपको टाइप ऑफ एनीमा बता दिया है, आपके सामने में है इवैक्यूएंट एनीमा और रिटेंशन एनीमा, ठीक है। रिटेंशन एनीमा किस लिए है पता है, अंदर कोई चीज़ पहुंचाने के लिए तरल के रूप में, चाहे वो दवाई हो या फिर पोषण हो। इवैक्यूएंट एनीमा का मतलब होता है, इवैक्यूएंट एनीमा का मतलब होता है आंत को, मलाशय को खाली करवाने के लिए, साफ करने के लिए। तो इसका इधर प्रकार है और इधर, इधर इसका इधर प्रकार है, देख लीजिए। इवैक्यूएंट एनीमा में जो प्रकार है, simple enema, cold enema, medicated evacuant enema, यह तीन एनीमा है। रिटेंशन एनीमा में है stimulant enema, anaesthetic enema, nutrition enema, sedative enema, emollient enema, barium enema, ठीक है।
अब ये सब एनीमा है, जरूर याद रखिएगा। न्यूट्रिशन एनीमा है पोषण के लिए, पोषण पहुंचाने के लिए। एनेस्थेटिक एनीमा है, बेहोशी का अगर करना है पेशेंट को तो बेहोशी करने के लिए जो है एनेस्थेटिक एनीमा देते हैं, ठीक है। उसके बाद होता है इमोलिएंट एनीमा है, बेरियम एनीमा है, आंतों को क्लीन करने के लिए, जिसमें अगर किसी को एक्सरे करना हो तो बेरियम का काम होता है एकदम साफ कर, क्लीन इमेजिन करता है, तो बेरियम एनीमा उसके लिए, समझ गए। तो सब चीज़ समझिएगा आगे। बाकी इवेक्युएंट एनीमा में simple enema, cold enema, medicated enema. अब जो मेडिकेटेड एवेक्युएंट एनीमा है इसमें भी प्रकार है, आयल एनीमा है, एस्ट्रिंजेंट एनीमा है, एंट हेलमिंथेटिक एनीमा है और कार्मिनेटिव एनीमा है, ठीक है। तो याद रखिएगा मेडिकेटेड एवेक्युएंट एनीमा में आयल, एस्ट्रिजेंट, एंट हेलमिंथिक और कार्मिनेटिव, तो ये याद रखिएगा, ये आपके सामने में है, याद रखिएगा। रिटेंशन में ये सब है और इवेक्युएंट में ये है, ओके। है तो ये मेनली तीन ही, लेकिन ये मेडिकेटेड एनीमा का ये सब प्रकार है, ओके। चलिए अब हम लोग ऊपर में जितना दोनों को अलग-अलग प्रकार देखे हैं उसको हम लोग अच्छे से समझेंगे। पहला इधर है एनीमा है, इसका उद्देश्य है, और इधर इसमें कौन से एनीमा में कौन से सॉल्यूशन का उपयोग हम लोग करते हैं इसका यहाँ पे जानकारी है। तो जो हमने देखा है सिंपल एवेक्युएंट एनीमा में, सिंपल एनीमा जो है, जो एवेक्युएंट एनीमा का प्रकार है, इसका उद्देश्य होता है कब्ज को दूर करने हेतु, डिफिकेशन को प्रेरित करने हेतु, मतलब मल जो है उसको त्यागने के लिए, प्रेरित करने के लिए, कब्ज को दूर करने के लिए, ओके। तो सिंपल एनीमा का काम है कि भाई ये कब्ज को दूर करता है और मल को प्रेरित करता है। जब कब्ज दूर होगा तो मल त्यागने के लिए प्रेरित होगा ही, तो सिंपल एनीमा का यही काम है। अब इसके लिए जो सॉल्यूशन का उपयोग किया जाता है, जो एनीमा बनाया जाता है, वह होता है साबुन और जेली का सॉल्यूशन, या फिर जो एनएस होता है नॉर्मल सलाइन, उसका एनीमा तैयार किया जाता है सॉल्यूशन में। तो सिंपल एनीमा में सॉफ्ट जेली एनीमा होता है, साबुन जेली का, या फिर एनएस नॉर्मल सलाइन का एनीमा तैयार किया जाता है, ठीक है, जो होता है कब्ज को और डिफिकेशन को प्रेरित करने के लिए। अब आयल एनीमा का क्या काम है? आयल एनीमा जो कि आप लोग देखे हैं मेडिकेटेड वाला का एग्जाम्पल है, यह हार्ड फीकल मैटर को सॉफ्ट करने हेतु, किसी को मल अगर बहुत ज़्यादा हार्ड है, बाहर नहीं आ पा रहा है, बहुत पेनफुल है, तो उसको मल को सॉफ्ट करने के लिए आयन आयल एनीमा यानी तैलीय एनीमा का उपयोग किया जाता है। और इसके लिए जो हम उपयोग करते हैं वह ओलिव ऑयल होता है या फिर कस्टर ऑयल प्लस में ओलिव ऑयल होता है। तो आयल एनीमा में ओलिव ऑयल या फिर कस्टर ऑयल प्लस में ओलिव ऑयल का उपयोग किया जाता है, ओके। चलिए प्यूरगेटिव एनीमा, प्यूरगेटिव एनीमा भी आप लोग देखे हैं। प्यूरगेटिव एनीमा जो होता है यह पेरिस्टाल्टिक को प्रेरित करने हेतु, पेरिस्टाल्टिक जानते हैं, जो आंत का गति होता है, जो मल नीचे की तरफ आता है, वह इसी पेरिस्टालसिस मूवमेंट के जरिए ही जो है आता है। क्रमांकुंचन गति जो कहते हैं ना, वही यही होता है पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट, जिसके जरिए मल जो है आंत से नीचे की ओर मलाशय में आता है। तो उस उसे प्रेरित करता है, क्रमांकुंचन गति को देता है कौन, प्यूगेटिव एनीमा, ताकि मल नीचे की तरफ आए, ठीक है। इसके लिए हम लोग प्योर ग्लिसरीन का उपयोग करते हैं, ग्लिसरीन प्लस वाटर का उपयोग करते हैं, मैग्नीशियम सल्फेट का भी उपयोग कर सकते हैं, ठीक है, वाटर के साथ में, और ग्लिसरीन एंड कस्टर्ड ऑयल का भी उपयोग करते हैं। यहाँ पे रेशियो दिया गया है, किसका कितना रेशियो है आप यहाँ पे देख लीजिए। तो प्यूरिगेटिव एनीमा में प्योर ग्लिसरीन का उपयोग होता है, ग्लिसरीन प्लस वाटर का भी उपयोग होता है, मैग्नीशियम सल्फेट का भी उपयोग होता है, और ग्लिसरीन और कस्टर्ड ऑयल का भी उपयोग होता है। बातें को समझ गए। चलिए अब यहाँ पे आता है, आप लोग मेडि मेडिकेटेड एनीमा में ही देखे हैं कि एंट हेलमिंथिक एनीमा भी देखे हैं। तो एंट हेलमिंथिक जो एनीमा होता है यह आंतरीय परजीवी को मारने हेतु, जिसमें पेट में नहीं कहते आंत में कीड़ा हो गया है, पेट में कीड़ा हो गया है, तो उस कीड़ा को मारने के लिए जो है एंट हेलमिंथिक एनीमा का उपयोग किया जाता है। इसमें हम लोग क्वाइंसिया सॉल्यूशन, हाइपरटोनिक सेलाइन सॉल्यूशन का उपयोग करते हैं, ठीक है। पेट में कीड़ा को मारने के लिए हम लोग जो है एंट हेल्थेमिक एनीमा का उपयोग करते हैं, जो होता है क्विनेसिया सॉल्यूशन, ठीक है। तो यहाँ पे एंट हेल्थेमिक जो एनीमा है यह आंतों में परजीवी को मारता है, कीड़ा को, और जैसे क्वेंसिया सॉल्यूशन, ठीक है, क्वाइंसिया सॉल्यूशन, हाइपरटोनिक सेलाइन और यही सब चीज़ें जो है इसका उपयोग किया जाता है। कार्मिनेटिव एनीमा है, आप लोग देखें कार्मिनेटिव एनीमा जो होता है यह आपके जो है गैसेज रिले रिलीव करने हेतु, अगर किसी को पेट में बहुत ज़्यादा गैस बन चुका है तो उसके लिए कार्मिनेटिव एनीमा का उपयोग किया जाता है। यह गैस को रिलीव करता है, जैसे टर्पेंटाइन और एसेफोटिडा, ठीक है, टर्पेंटाइन, टर्पेंटाइन और एसाफोइटिडा, एसाफोइटिडा, टर्पेंटाइन, यह जो है गैस को रिलीज करता है और यह एक प्रकार का कार्मिनेटिव एनीमा है, ठीक है। एस्ट्रिजेंट एनीमा क्या करता है, यह इन्फ्लामेशन को कम व ब्लीडिंग को रोकने हेतु इस्तेमाल किया जाता है। अगर किसी को आंत से यानी मलाशय से बहुत ब्लीडिंग हो रहा है तो उसको रोकने के लिए, साथ में प्रदाह यानी इन्फ्लामेशन होगा तभी तो ब्लीडिंग होगा ना, तो इन दोनों को रोकने के लिए एस्ट्रिंजेंट एनीमा का उपयोग किया जाता है, जिसके लिए टैनिक एसिड, सिल्वर नाइट्रेट और एलम का उपयोग किया जाता है। ये सब सॉल्यूशन में उपयोग किया जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। कोल्ड क्रीम क्या होता है? कोल्ड क्रीम जो है हीट स्ट्रोक की स्थिति में अगर बहुत ज़्यादा गर्म जो है लग चुका है, हीट गर्मी का, गर्मी से स्ट्रोक लगा है तो उस स्थिति में जो है आपको कोल्ड वाटर का एनीमा दिया जाता है 80 से 90 फ़ारेनहाइट का, ठीक है, याद रखिएगा। आगे है स्टिमुलेट एनीमा, ठीक है, स्टिमुलेट एनीमा जो होता है यह शॉक या ओपियम पॉइजनिंग केस में दिया जाता है। स्टिमुलेट एनीमा जो होता है यह शॉक के स्थिति में या फिर ओपियम पॉइजनिंग केस में स्टिमुलेट एनीमा दिया जाता है, जिसमें ब्लैक कॉफ़ी होता है प्लस में वाटर होता है, ठीक है, और ब्रांडी प्लस में ग्लूकोज सेलाइन होता है। तो स्टिमुलेट एनीमा में जो है शॉक और ओपियम पॉइजनिंग के केस में स्टिमुलेट एनीमा दिया जाता है। इसमें जो सॉल्यूशन का उपयोग करते हैं वह ब्लैक कॉफ़ी प्लस वाटर होता है। उसके बाद और भी चीज़ है, ब्रांडी प्लस ग्लूकोज सेलाइन होता है। तो ये दोनों में से जो सॉल्यूशन का है उसका उपयोग किया जाता है, ठीक है। आगे है इमोलिएंट एनीमा। इमोलिएंट एनीमा होता है जो रेक्टम मलाशय म्यूकोसा के सूथिंग हेतु, मतलब स्मूथिंग हेतु, मलाशय में अगर किसी को बहुत ज़्यादा इरिटेट हो रहा है, मलाशय हार्डनेस है, तो मलाशय को एस जो म्यूकोसा होता है, जो झिल्ली होता है, उसको स्मूथ रखने के लिए, चिकनाहट रखने के लिए इमोलिएंट एनीमा का उपयोग किया जाता है। जैसे स्टार्च प्लस में ओपियम, ठीक है, स्टार्च प्लस ओपियम का उपयोग किया जाता है इमोलिएंट एनीमा में। नेक्स्ट है न्यूट्रिशन एनिमा। न्यूट्रिशन एनिमा कहने का मतलब है, यहाँ पे आप लोग देख लीजिए कि न्यूट्रिशन का मतलब ही होता है पोषण, पोषण हेतु या इलेक्ट्रोलाइट हेतु, इसके लिए न्यूट्रिशन एनिमा का इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें नॉर्मल सेलाइन हो सकता है एनएस, या फिर ग्लूकोज सेलाइन हो सकता है। यह सब पोषण के लिए इस्तेमाल किया जाता है, या फिर बॉडी में तरल फ्लूइड को संतुलन बनाए रखने के लिए न्यूट्रिशन एनिमा दिया जाता है। आगे है एनेस्थेटिक एनिमा। एनेस्थेटिक एनिमा का मतलब है एनेस्थेसिया प्रभाव उत्पन्न करने के लिए। अब जो एनेस्थेसिया हम लोग लोकल एनेस्थेसिया में जैसे जेली वगैरह आता है जिसको स्किन पर लगा देने से सुन्न सुन्नपन हो जाता है, उसी प्रकार से इंजेक्शन भी आता है, इंजेक्शन दे देने से भी सुन्नपन हो जाता है, ठीक है। बहुत सारे चीज़ आता है जिसको सुंघा देने से, इनहेल करा देने से बेहोशी आ जाता है। तो अगर व्यक्ति का इन सब चीज़ों से प्रभाव नहीं पड़ रहा है तो फिर उसे मलाशय के जरिए एनेस्थेसिया दिया जाता है एनीमा के द्वारा, और वह क्या करता है, एनेस्थेसिया प्रभाव उत्पन्न करता है। जैसे एवर्टिन डेढ़ सौ से तीन सौ एम जी प्रति के जी, यह एवर्टिन क्या करता है, एनेस्थेसिया यानी सुन्नपन लाता है, ठीक है, जहाँ भी लाना हो ला देगा।
नेक्स्ट है सीडेटिव एनीमा। सीडेटिव एनीमा का मतलब है सीडेटिव प्रभाव उत्पन्न करने के लिए। सीडेटिव प्रभाव उत्पन्न करने के लिए मतलब व्यक्ति को जो है संतुलित करने के लिए, व्यक्ति को जो है शांत करने के लिए, सीडेटिव प्रभाव उत्पन्न करने के लिए सीडेटिव एनीमा होता है। इसके लिए जो सॉल्यूशन का उपयोग होता है potassium bromide, chloral hydrate, paraldehyde, ठीक है, paraldehyde, chloride, chloral hydrate, potassium bromide, इसका उपयोग किया जाता है सीडेटिव एनीमा में सीडेटिव प्रभाव उत्पन्न करने के लिए। ओके, बेरियम एनीमा का मतलब है डायग्नोसिस उद्देश्य। बेरियम एनीमा का उपयोग कहाँ किया जाता है? तो अगर कोई डायग्नोसिस करना हो, कोई निदान करना हो, जांच वगैरह में इसका इस्तेमाल किया जाता है बेरियम सल्फेट के जरिए, ठीक है। तो ये हो गया आपका विभिन्न प्रकार के एनीमा, उसका उपयोग और उसका सॉल्यूशन। तो इस चार्ट को आप एक दो बार पढ़िएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, तो जाके आपको बेहतर रिजल्ट आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे आप लोग देख लीजिए पोजीशन, पोजीशन एनीमा देने के लिए कौन सा पोजीशन को इस्तेमाल करते हैं। तो एनीमा लगाने के लिए मरीज को लेफ्ट लैटरल पोजीशन दी जाती है। बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछता है बहुत बार ऑब्जेक्टिव में कि एनीमा के लिए कौन सा पोजीशन उपयुक्त होता है, लेफ्ट लैटरल पोजीशन। ओके, आगे देखिए एनीमा प्रदान तरीके, एनीमा देने के तरीके और विधि। एनीमा देने के कौन-कौन से तरीके हैं, कौन-कौन से विधि है, देख लीजिए। अगर एनीमा आप ट्यूब विधि से या कैन विधि से देते हैं, जिसमें सौंप और जेली का इस्तेमाल होता है। सौंप और जेली का इस्तेमाल कहाँ होता है पता है, कब्ज को दूर करने के लिए, मल को सॉफ्ट करने के लिए। तो एनीमा कैन व ट्यूब विधि का इस्तेमाल करेंगे तो उसमें एक ऐसा कैन होता है और ऐसा ट्यूब लगा होता है। इस कैन में सॉल्यूशन होता है, जो सॉल्यूशन तैयार करेंगे सौंप जेली का, इसमें वो सॉल्यूशन होगा। और उसके बाद जो है यहाँ पे यह ट्यूब लगा है, यह ट्यूब जो है, अम, मलाशय में इंसर्ट किया जाता है, ठीक है। तो इसीलिए इसे एनीमा केन या ट्यूब विधि कहा गया है। ओके, और मैं यहाँ पे बता देता हूँ, सीधा सीधा बता देता हूँ, वयस्कों के लिए देख लीजिए, वयस्क के लिए जो एनीमा घोल तैयार किया जाता है वह 500 से लेकर 1 लीटर तक जो है आपके सॉल्यूशन में तैयार किया जाता है, ठीक है। 500 ग्राम से 1 लीटर सॉल्यूशन में, ठीक है, घोल में। अगर बच्चों के लिए पूछे तो बच्चों के लिए जो एनीमा होता है वह 250 ग्राम से लेकर जो है 500 ग्राम घोल में तैयार करके जो है एनीमा दिया जाता है, ठीक है। तो दोनों इम्पोर्टेंट है, याद रखिएगा। आगे है फूनेल या कैथेटर विधि। अब अगर कैथेटर विधि का ये, उपयोग किया जाए या फुनेल विधि का उपयोग किया जाए तो उसमें इस प्रकार के कैथेटर लगा होता है और इस प्रकार के फुनेल लगा होता है, जो व्यक्ति को एनीमा देने के लिए कैथेटर और फुनल का उपयोग होता है। बाकी देने का विधि सबका एक ही होता है, सबको मलाशय में ही गुदा से ही इंसर्ट किया जाता है पाइप को या कैथेटर को, ठीक है। ग्लिसरीन सिरिंज कैथेटर विधि, ग्लिसरीन इसमें प्यूर्गेटिव एनीमा को दिया जाता है, ठीक है। ग्लिसरीन सिरिंज कैथेटर विधि है, आपके सामने में है, देख लीजिए। ये आपका है क्या चीज़, ग्लिसरीन सिरिंज। अब इसमें ग्लिसरीन इसके अंदर में होगा सिरिंज के, और यहाँ पे ये आपका सिरिंज है और ये आपका कैथेटर है, इसलिए ग्लिसरीन सिरिंज कैथेटर विधि कहा गया है, ठीक है। आगे है ड्रिप मेथड। ड्रिप मेथड में हम लोग न्यूट्रिशन वाला जो जो चीज़ें होता है, न्यूट्रिशन पोषण अगर देना हो तो उसके लिए हम लोग ड्रिप मेथड का उपयोग करते हैं, ठीक है। तो ड्रिप मेथड में देख लीजिए, यहाँ पे ड्रिप लगा हुआ है और यहाँ पे जो है हमारा सॉल्यूशन है, घोल है, इसमें न्यूट्रिशन होगा और यह आपका ट्यूब लगा है, ठीक है, और यही आपका जो है इंसर्ट किया जाता है मलाशय में। बातें को समझ गए? तो उम्मीद है आप लोग को समझ में आया होगा एनीमा अच्छे से। और बाकी जो मैंने आपको ऊपर में जो उदाहरण के तौर पर सबका दिखाया हूँ, और अगर उद्देश्य पूछे एनीमा का, तो जो मैंने यहाँ पे एनीमा का जो उद्देश्य यहाँ पे मैंने बताया है आपके सामने, ये सब उद्देश्य ही हैं, ये सब उद्देश्य ही हैं, ठीक है। तो ये सब उद्देश्य आप यहाँ से लिख लीजिएगा, ठीक है। इतना सारा उद्देश्य मैंने आपको बताया, तो ये सब उद्देश्य आप यहाँ से लिख लीजिएगा, बाकी तो सब पढ़ा ही दिए, ठीक है। तो चलिए एक बार रिपीट कर देते हैं इसको, इम्पोर्टेंट है। देखिए सबसे पहले तो आप इसको ध्यान में रखिए, इस वाले चीज़ को, यहाँ पे एक इवैक्यूएंट है, एक रिटेंशन है, ठीक है। रिटेंशन का मतलब अंदर पहुँचाने के लिए और इवैक्यूएंट का मतलब खाली करने के लिए, धोने के लिए। इवैक्यूएंट में है simple enema, cold enema, medicated. Medicated में है आयल, एस्ट्रीजेंट, एंटहेल्थेमिक और कार्मिनेटिव, ठीक है। उसके बाद है रिटेंशन में है stimulant enema, anaesthetic, nutrition, sedative, emollient, barium, okay. चलिए अब ये, ये जब याद हो जाएगा तो ये याद करना आसान है। सिंपल एनीमा है कब्ज को दूर करने के लिए, मल त्याग में समस्या को दूर करने के लिए और मल त्याग को प्रेरित करने के लिए इसमें सॉफ्ट जेली का इस्तेमाल किया जाता है, एनएस का उपयोग किया जाता है। आयल एनीमा देना हो, जो कि अभी पढ़े हैं आप लोग, यह कौन सा है, इवैक्यूएंट एनीमा का प्रकार है, ठीक है। यह हार्ड फीकल को सॉफ्ट करता है, इसमें ओलिव ऑयल का इस्तेमाल करते हैं, कस्टर्ड ऑयल का इस्तेमाल करते हैं, या फिर दोनों का इस्तेमाल भी करते हैं, ठीक है। प्यूरगेटिव एनीमा है, जो कि अभी ऊपर देखे हैं कि इसका प्रकार है, आप लोग सोच लीजिए। प्यूरगेटिव एनीमा यह पेरिस्टाल्टिक प्रेरित करता है, ठीक है।
यह क्या करता है, पेरिस्टालिसिस को प्रेरित करता है। प्यूरगेटिव है तो इसमें प्योर ग्लिसरीन का उपयोग, ग्लिसरीन वाटर का उपयोग, मैग्नीशियम सल्फेट का उपयोग, ग्लिसरीन प्लस कस्टर्ड ऑयल का उपयोग, ठीक है। एंट हेल्थेमिक एनिमा है, यह आंत परजीवी को मारता है। इसके लिए क्विनेसिया सॉल्यूशन या हाइपरटोनिक सेलाइन सॉल्यूशन का उपयोग करते हैं, ओके। कार्मिनेटिव एनिमा है जो गैसेज को रिलीज करता है, इसके लिए टर्पेंटाइन और एस्फोटाइड का उपयोग किया जाता है, ठीक है। एस्ट्रिंजेंट एनिमा है, यह इन्फ्लामेशन और ब्लीडिंग को कम करता है, इसके लिए tannic acid, silver nitrate, alum का उपयोग किया जाता है, ओके। कोल्ड एनिमा है, आपके सामने में है, हीट स्ट्रोक के स्थिति में किसी को लू लगने पर कोल्ड वाटर का एनिमा दिया जाता है। स्टिमुलेट एनिमा है जो शॉक के स्थिति में या ओपियम पॉइजनिंग केस में दिया जाता है, जैसे ब्लैक कॉफ़ी के साथ वाटर या ब्रांडी के साथ ग्लूकोज सेलाइन, ठीक है। इमोलिएंट एनिमा है जो रेक्टम मलाशय के म्यूकोसा को स्मूथ करने के लिए स्टार्च प्लस ओपियम का उपयोग किया जाता है, ओके। आगे है न्यूट्रिशन एनिमा। न्यूट्रिशन एनिमा क्या करता है, पोषण के लिए, इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस के लिए नॉर्मल सलाइन, ग्लूकोज सलाइन का उपयोग किया जाता है। एनेस्थेटिक एनीमा है जो एनेस्थेसिया प्रभाव उत्पन्न करने के लिए, जैसे एवर्टिन आपका उपयोग किया जाता है सॉल्यूशन में। उसके बाद है सीडेटिव एनीमा है जो सीडेटिव प्रभाव उत्पन्न करने के लिए, जैसे पोटेशियम ब्रोमाइड, क्लोरल हाइड्रेट और पैरेल्डिहाइड, ओके। बेरियम एनीमा है जो डायग्नोसिस उद्देश्य से किया जाता है और ये बेरियम सल्फेट का उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो ये बीच वाला जो है ये सब का उद्देश्य है। अगर आपसे उद्देश्य पूछे तो उद्देश्य में बीच वाला सब लिख दीजिएगा लाइन से एक एक करके, तो ये आपका उद्देश्य हो जाएगा। और बाकी उदाहरण के साथ में भी मैंने आपको समझा दिया, प्रकार समझा दिया, होता क्या है समझा दिए, और कौन किस विधि से हम देते हैं यह भी यहाँ पे फिगर के साथ में समझा दिए कि अगर एनीमा केब और ट्यूब विधि का उपयोग होगा तो उसमें सोप जेली का इस्तेमाल किया जाएगा, सोप वाटर का, ठीक है। फुनेल व कैथेटर में आयल एनीमा इस्तेमाल होता है। तो ये चीज़ें हैं। बाकी अगर ग्लिसरीन सिरिंज कैथेटर विधि का अगर उपयोग करना हो तो वह प्यूरिगेटिव एनीमा के लिए होता है। और प्यूरिगेटिव एनीमा क्या करता है, इसमें ग्लिसरीन का उपयोग होता है, वाटर का उपयोग होता है, वाटर प्लस ग्लिसरीन का उपयोग होता है, ठीक है, जो कि सिरिंज के साथ में कैथेटर के साथ में दिया जाता है, ओके। ड्रिप मेथड का उपयोग होता है जो कि आपके सामने में है। ड्रिप मेथड का उपयोग न्यूट्रिशन देने में किया जाता है। यह ड्रिप है यहाँ पे लगा हुआ, नीचे वाला ये वाला, और यह न्यूट्रिशन देने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो यह हो गया एनीमा देने के अलग-अलग विधि के तरीका मैंने बता दिया। अब आपका काम है कि इन सबको कैसे तैयारी करना है, क्या लिखना है, नहीं लिखना है, नोट्स बनाइए नहीं बनाइए, आपका काम है। मैंने अच्छे से समझा दिया एनीमा टॉपिक को, और मैंने ये भी बता दिया, ध्यान रखिएगा गलत मत कीजिएगा। अगर एडल्ट के लिए अगर आपसे सॉल्यूशन का क्वांटिटी पूछे, मात्रा पूछे, तो एडल्ट के लिए 500 सौ एल से लेकर एक हज़ार एम एल तक इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, एडल्ट के लिए। लेकिन आप अगर आपसे पूछ ले चाइल्ड के लिए, तो चाइल्ड के लिए अढ़ाई सौ एम ए अढ़ाई सौ एम एल से लेकर पाँच सौ एम एल तक इस्तेमाल किया जाता है बच्चे के लिए, ठीक है। सॉल्यूशन की मात्रा हो गया। चलिए अब मिलते हैं अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा।